हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि एक पसेरी, एक मन, एक कुंटल कितना को कहा जाता है। तो देखिए यहाँ पर पहला प्रश्न है, चार केजी में कितना ग्राम होगा। देखिए चार केजी में आपको ग्राम निकालने के लिए सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि एक केजी में कितना ग्राम होता है। देखिए एक केजी में होता है एक हज़ार ग्राम। यहाँ पर देखिए आपसे चार केजी का पूछा जा रहा है, तो आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको यहाँ पर लिखना है चार केजी को और एक हज़ार में आपको चार से गुना कर देना है, यानी एक हज़ार ग्राम गुना चार, यह हो जाएगा चार हज़ार ग्राम। यानी चार केजी में कितना ग्राम होगा, वह हो जाएगा चार हज़ार ग्राम। तो चलिए अब हम लोग दूसरा प्रश्न को हल करते हैं। तो देख सकते हैं पर दूसरा प्रश्न है, छः पसेरी में कितना केजी होगा। तो सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि अगर एक पसेरी रहेगा तो कितना केजी होता है। देखिए पसेरी दो तरह का होता है, एक होता है कच्चा पसेरी और एक होता है पक्का पसेरी। जो कच्चा पसेरी होता है वह होता है तीन केजी का और जो पक्का पसेरी होता है वह होता है पाँच केजी का। लेकिन देखिए इस प्रश्न को हम लोग पक्का पसेरी को मान करके हल करेंगे। तो देखिए एक पसेरी में कितना केजी होता है, वह होता है पाँच केजी। तो यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा था कि अगर छः पसेरी रहेगा तो कितना केजी होगा, तो आपको पाँच केजी में छः से गुना कर देना है, यानी पाँच में छः से गुना करें यह हो जाएगा तीस केजी। यानी छः पसेरी में कितना केजी होता है, वह होता है तीस केजी। तो चलिए अब हम लोग तीसरा प्रश्न को हल करते हैं। तो देख सकते हैं पर तीसरा प्रश्न है, तीन मन में कितना केजी होगा। देखिए जो मन होता है वह दो तरह का होता है, एक होता है कच्चा मन, जो कच्चा मन होता है वह होता है पच्चीस केजी का, और जो पक्का मन होता है वह होता है चालीस केजी का। लेकिन देखिए इस प्रश्न को हम लोग पक्का मन को मान करके इसको हल करेंगे, यानी एक मन में कितना केजी होता है वह होता है चालीस केजी। तो आपको सबसे पहले लिखना है एक मन बराबर चालीस केजी। अब देखिए आपको यहाँ पर तीन मन को निकालना है, तो यहाँ पर जो चालीस केजी है इसमें हम लोग तीन से गुना कर देंगे, यानी चालीस में गुना तीन से करें यह हो जाएगा एक सौ बीस के जी। यानी तीन मन में कितना केजी होगा, वह हो जाएगा एक सौ बीस के जी। तो चलिए अब हम लोग चौथा प्रश्न को हल करते हैं। देखिए यहाँ पर चौथा प्रश्न है, सात कुंटल में कितना केजी होगा।
तो देखिए आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि एक कुंटल में कितना केजी होता है। देखिए एक कुंटल में होता है सौ केजी। तो यहाँ पर आपको निकालना है सात कुंटल में, तो आपको सौ केजी में सात से गुना कर देना है। यानी अगर सौ में सात से गुना करें तो यह हो जाएगा सात सौ के जी। यानी सात कुंटल में कितना केजी होगा, वह हो जाएगा सात सौ के जी। तो चलिए अब हम लोग पांचवा प्रश्न को हल करते हैं। तो देख सकते हैं पर पांचवा प्रश्न है, दो टन में कितना केजी होगा। देखिए सबसे पहले हम लोग यह जान लेते हैं कि एक टन कितना को कहते हैं। देखिए एक टन जो होता है वह होता है दस क्विंटल का। अगर हम लोग केजी का बात करें कि एक टन में कितना केजी होता है, तो एक टन में होता है एक हज़ार केजी। तो यहाँ पर देखिए आपसे पूछा जा रहा था कि दो टन में कितना केजी होगा, तो आपको क्या करना है, एक हज़ार केजी में दो से गुना कर देना है। एक हज़ार में गुना दो से करें तो यह हो जाएगा दो हज़ार के जी। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि एक पसेरी कितना को कहते हैं, एक मन कितना को कहते हैं, एक क्विंटल कितना को कहते हैं और एक टन कितना को कहा जाता है।